Hindi funny story प्रस्तुत hindi kahani एक कुंवारी मोटी लड़की पर आधारित है। ये हिंदी हास्य कहानी सिर्फ मनोरंजन को ध्यान में रखकर रचित है। किसी मोटे व्यक्ति का उपहास उड़ाना उद्देश्य नहीं है। मोटी को मिला पति। एक बार भारी भरकम मोटी लड़की भगवान शिव के मंदिर में गई और अपने दोनों हाथों को फैलाकर कहा, हे भगवान पति दे दो। उसके कहते ही तुरंत पंडित जी बोले, अब इतना बड़ा पति कहाँ से आएगा? मंदिर की छत फोड़ेगी क्या? हाथों को कम फैलाकर मांगो। मोटी लड़की ने कहा, पंडित जी मैंने अपनी आवश्यकता अनुसार ही मांगा है। मेरे पापा कहते हैं भगवान जब भी देता है छप्पर फाड़ कर देता है। पंडित जी बोले, हाँ समझ गया, आज से 25 साल पहले तुम्हारे माता पिता आए थे और ऐसे ही हाथ फैलाकर मांगा था तो भगवान ने तुमको दे दिया। तो मोटी लड़की ने मासूमियत पूछा, तो कोई और तरीका नहीं है पंडित जी? पंडित जी ने कहा, तरीका है पुत्री, शीतल कुंज में जाओ, प्रेम से डुबकी लगाओ और फिर जोर से चिल्लाओ, भगवान सबकी सुनता है, पति ही नहीं परिवार मिलेगा, और यदि डुबकी ढंग से लगा ली तो नया संसार भी मिलेगा। तो खूबसूरत शारीरिक सौष्ठव की धनी वह युवती झूमती झूमती सीढ़ियों से कुंड में नीचे उतरने लगी कि अचानक फिसल गई और बेचारी दो कमजोर सीढ़ियां टूट गई। लो देखो, युवती पानी में डूबने लगी। अब वह डूबती हुई चिल्लाई, बचाओ बचाओ, लेकिन मुंह में बार बार पानी जाने से आवाज निकली, बच्चा आओ बच्चा आओ। वहां मंदिर में एक बच्चा जो अपनी माँ को ढूंढ रहा था, जैसे ही सुना तो तुरंत पानी में कूद गया। अब मोटी के मुंह से निकलने लगा, आओ आओ। इसी दौरान मंदिर में आए एक मोटे युवा ने युवती की आवाज सुनी तो देखा बिल्कुल मेरे समान सेहतमंद युवती। सोचना क्या जाओ। अंत में पंडित जी, देखो पुत्री, मैंने कहा था ना, पति ही क्या परिवार भी मिलेगा। थोड़ी देर की बात और है, नया संसार भी मिलेगा।